हाय एवरीवन, इस वीडियो में देखते हैं JSSC एसआई सब इंस्पेक्टर नियमावली। तो झारखंड सरकार ने JSSC उत्पाद दारोगा के लिए अपना नियमावली मॉडिफाइड कर दिया है। तो इस नया नियमावली में नया सिलेबस क्या है और उम्र सीमा में काफ़ी हेर फेर हुआ है और कुछ छात्र अब झारखंड में पुलिस विभाग की नौकरी नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं डिटेल में। यहाँ देख सकते हैं झारखंड गजट, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग। तो झारखंड उत्पाद सेवा में भर्ती प्रोन्नति एवं अन्य सेवा शस्त्रों में के लिए नियमावली है। जो नियमावली में सुधार हुआ है, जो पहले 2013 का नियमावली चल रहा था, इस नियमावली में सुधार हुआ है। तो पहले के नियमावली में क्या था, इसके लिए मिनिमम योग्यता क्या था, यानी कि कितना आपके पास डिग्री होना चाहिए, मिनिमम योग्यता था स्नातक की उपाधि या समकक्ष की योग्यता होगी, जिसको अब बदल के क्या कर दिया गया है, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता अभ्यर्थी को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक स्नातक अथवा समकक्ष उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। तो कहने का मतलब है, तो इस जब झारखंड इस Excise constable की वैकेंसी आएगी तो केवल वही छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अप्लाई करने की आखिरी तिथि तक, जिसके पास स्नातक और या तो जिसको स्नातक स्तर की डिग्री की मान्यता प्राप्त है वही छात्र अप्लाई कर सकते हैं, जिसके पास ये डिग्री आवेदन करने की आखिरी तिथि तक अवेलेबल होगी। लेकिन साथ में क्या टीएनसी जोड़ा है, अभ्यर्थी को मैट्रिक दसवीं तथा इंटरमीडिएट टेन प्लस टू झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य होगा। तो कहने का मतलब ये है, आपके पास तो मिनिमम ग्रेजुएशन की डिग्री होना ही चाहिए, लेकिन दसवीं और बारहवीं की परीक्षा आप झारखंड राज्य में स्थित किसी कॉलेज या कॉलेज स्कूल से किए हो, यानी कि आप बोर्ड कोई भी हो वो मान्य नहीं रखता है, लेकिन परीक्षा झारखंड राज्य में, स्कूल झारखंड राज्य में स्थित होना चाहिए। लेकिन जो आरक्षण के दायरे में आते हैं उसके लिए यह प्रावधान शिथिल रहेगा। और अनुकंपा वाले के लिए क्या है, जो अनुकंपा पे झारखंड उत्पाद दारोगा बनेंगे उनके लिए कोई नियम कानून नहीं है, यानी कि कहीं से भी है ऑल इंडिया चलेगा। अगला महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, तो शारीरिक योग्यता क्या है। तो शारीरिक योग्यता महत्वपूर्ण बात, बात है। अगर सामान्य के लिए न्यूनतम ऊंचाई की बात करें तो 160 सेंटीमीटर रखा गया है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए <clears throat> 160 सेंटीमीटर है। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम ऊंचाई है 160 सेंटीमीटर। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए न्यूनतम ऊंचाई है 155 सेंटीमीटर, यानी कि एस टी एस सी को 5 सेंटीमीटर की छूट मिली है। और महिलाओं के लिए हाइट कितना है 148 सेंटीमीटर। अगर सीने की माप देखा जाए तो जनरल के लिए सीने की माप कितना है इक्यासी centimetre, general E W S और ओ बी सी के लिए सीने की माप इक्यासी सेंटीमीटर है और एस टी एस सी के लिए सीने की माप 79 सेंटीमीटर है, यानी कि 2 सेंटीमीटर की छूट है। और महिलाओं के लिए की सीने की माप नहीं होती है डिफेंस सेक्टर में। अगला महत्वपूर्ण क्या है, दौड़ कितना है, पुरुषों के लिए दौड़ है 60 मिनट में 10 किलोमीटर, जो कि पहले झारखंड पुलिस में भी यही होती थी, यानी कि एक घंटे में आपको 10 किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी है। महिलाओं के लिए कितना है 40 मिनट में 5 किलोमीटर। शारीरिक दक्षता परी अगर आप फिजिकल पास करते हैं तो इसमें कोई अंक नहीं होगा। मेरिट कैसे बनेगा, तो मेरिट जो है एग्जाम जो होगा इसी के आधार पर बनेगा, यानी कि फिजिकल में कोई नंबर नहीं दिए मिलेगा, केवल आपको पास करना अनिवार्य है। एग्जाम कैसे होगा, पहले लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद शारीरिक दक्षता यानी कि फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल। और लेकिन झारखंड पुलिस में क्या करने वाला है, तो झारखंड पुलिस में पहले फिजिकल, उसके बाद रिटर्न, उसके बाद मेडिकल। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, पहले रिटर्न हो जाएगा, उसके बाद फिजिकल होगा, उसके बाद उसके बाद क्या है मेडिकल। तो फिजिकल को हार्ड नहीं रखा गया है, केवल एक घंटे में 10 किलोमीटर और महिलाओं के लिए 40 मिनट में 5 किलोमीटर। लेकिन पहल, पहले जब झारखंड उत्पाद दारोगा बनते थे, EXCISE SUB INSPECTOR बनते थे, उसमें इंटरव्यू का भी प्रावधान था, लेकिन अब इंटरव्यू नहीं होगा। तो डायरेक्ट कैसे बन मेरिट बनेगा आपका केवल और केवल लिखित परीक्षा के आधार पे। अगला महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, तो मेधा सूची लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के प्राप्त अंकों के आधार पर आयोग आरक्षण व रिक्तियों के विरुद्ध मेधा सूची तैयार कर उतनी संख्या में अभ्यर्थियों को अनुशंसा पहले भेजता था, लेकिन अब इसको चेंज करके क्या कर दिया गया है, मेधा सूची लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर आयोग कोटिवार रिक्तियों के विरुद्ध मेधा सूची तैयार कर उतनी संख्या में अभ्यर्थियों की अनुशंसा विभाग को भेजेगी जितनी संख्या में रिक्तियों प्रतिवेदित की गई है। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आरक्षण मिलेगा। अगर आप आरक्षण का आरक्षण का लाभ नहीं लिए हैं, लेकिन आपने मान लिया आप ओबीसी कैटेगरी के हैं, <coughs> उम्र सीमा आपका जनरल का फुलफिल है, तो आप जनरल में अधिक अंक लाते हैं तो जनरल के कट ऑफ के बराबर लाते हैं तो जनरल में जा सकते हैं। तो इसमें एक महत्वपूर्ण बिंदु चेंज किया गया है। उम्र सीमा में काफ़ी काफ़ी बदलाव हुआ है। पहले अधिकतम उम्र सीमा कितनी होती थी, तो पहले अधिकतम उम्र सीमा 35 वर्ष होती थी, जिसको बढ़ा के अब 40 वर्ष कर दिया है। तो अधिकतम उम्र सीमा कितना है, 40 वर्ष कर दिया गया है।
तो ये थे झारखंड उत्पाद दारोगा नया नियमावली। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पुराने वीडियो देखते।